हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आज की इस वीडियो के अंतर्गत आपको पढ़ाने जा रहा हूँ हिंदी व्याकरण का चैप्टर इक्कीस इक्कीस इक्कीसवां चैप्टर में है संवाद लेखन। इसका इंग्लिश होता है कन्वर्सेशन राइटिंग। संवाद का इंग्लिश होता है कन्वर्सेशन। संवाद लेखन एक कला है। <clears throat> दो लोगों के परस्पर वार्तालाप को संवाद कहते हैं। दो लोग जब आपस में बातचीत करते हैं तो उसको क्या कहते हैं? संवाद कहते हैं। इसी को जब लिखित रूप दे दिया जाए तो उसे लिखित लेखन कहते हैं। उसे तो उसे संवाद लेखन कहते हैं। अगर दो व्यक्ति में परस्पर बातचीत होता है या वार्तालाप संवाद में आपस में दो व्यक्ति में बात होता है तो उसे कहते हैं <clears throat> संवाद। और इसी को जब लिखित रूप दे दिया जाए तो उसे लेखन संवाद कहते हैं। अब हम चर्चा करेंगे आगे संवाद लेखन के लिए महत्वपूर्ण तथ्य। नंबर एक में है, <clears throat> संवाद लेखन की भाषा सरल, संक्षिप्त और कलात्मक होनी चाहिए। संवाद लेखन की भाषा सरल और संक्षिप्त, सरल, संक्षिप्त और कलात्मक होनी चाहिए। नंबर दो में है संवाद विषय तथा पात्रों के अनुकूल होना चाहिए। संवाद कैसा होना चाहिए? पात्रों के अनुकूल होना चाहिए। नंबर तीन में है विराम चिन्हों का यथासंभव उचित प्रयोग होना चाहिए। तीसरा नंबर का है, तीन नंबर में दिया हुआ है कि विराम चिन्हों का यथासंभव उचित प्रयोग होना चाहिए। चौथा नंबर में है संवाद प्राय, संवाद प्रायः प्रश्नोत्तर शैली में लिखा जाता है। संवाद कैसे लिखा जाता है? प्रश्नोत्तर शैली में। नंबर पाँच में है प्रश्नोत्तर शैली के संवाद में जिस काल में प्रश्न होता है उसी काल में उत्तर दिया जाता है। अब हम चर्चा करेंगे अध्यापक और विद्यार्थी के बीच संवाद। विद्यार्थी, सर क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? अध्यापक आदित्य की ओर देखते हुए, आओ आदित्य, तुम, तुम्हें इतनी देर क्यों हो गई? <clears throat> क्या है, एक विद्यार्थी है जिसका नाम है आदित्य, वो अपना सर से कह रहे हैं कि सर क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? तो अध्यापक का जवाब आता है उधर से, आदित्य की ओर देखता है और कहता है, आओ आदित्य, तुम्हें इतनी देर क्यों हो गई? विद्यार्थी अंदर आकर, सर आज रास्ते में मेरी साइकिल पंचर हो गई थी। और विद्यार्थी क्या जवाब दिया कि सर आज रास्ते में मेरी साइकिल पंचर हो गई थी, इस कारण लेट हो गया। अध्यापक, तो तुमने क्या किया? विद्यार्थी, सर मेरे पास पैसे भी नहीं थे, इसीलिए मैं पैदल ही साइकिल लेकर आ रहा था, तभी मेरा मित्र रोहन मिल गया। अध्यापक, तो रोहन ने तुम्हारी क्या सहायता की? विद्यार्थी, सर रोहन के पास कुछ पैसे थे, उसने मेरी मदद की, हम दोनों पंचर बनाने वाले के पास गए, <clears throat> पंचर बनवाया, तब स्कूल आए। <clears throat> अध्यापक, ठीक है, लेकिन आदित्य तुम साइकिल से विद्यालय आते जाते हो, तुम्हें भी अपने पास कुछ पैसे रखने चाहिए। विद्यार्थी, हाँ सर, अब मैं इस बात का ध्यान रखूंगा। विद्यार्थी क्या बोलता है, सर बोले कि रोहन जब तुम विद्यालय आते हो, आदित्य, हाँ बोला आदित्य जब तुम विद्यालय आते हो तो तुम तुम्हें भी कुछ साथ में पैसे रखना चाहिए ना, कि कब कैसे समस्या अगर हो जाए, मुसीबत पड़ जाए तो कैसे उससे निपटोगे। तो क्या जवाब देता है आदित्य कि हाँ सर, अब मैं इस बात का ध्यान रखूंगा। तो हम चर्चा कर रहे थे दोस्तों संवाद लेखन का एक भाग अध्यापक और विद्यार्थी के बीच का संवाद के बारे में हम चर्चा कर रहे थे। और नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे दोस्तों दो यात्रियों के बीच, दो यात्रियों के बीच संवाद। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर कल नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।